हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टू एग्रिकोचिंग चंडिकर और जैसे कि हमने पिछले लाइस सेशन में डेमो क्लासिस स्टार्ट की थी उससे पहले मैं आपको हर्टी कल्चर की डेफिनेशन उसकी ब्रांचिल पॉलिनेशन उसके मेकानिजम यह सब बता चुकी हूं लास में समय करते है अब हमने ऊचर ग्रहं करे लिए उसको म 해डर करने के लिए जो फूपरेशन पहला है लो आज हम कबर करने वाले है और वह कौन से है This बता सकते हो ये क्या है? चलो It's training and pruning But अब आपको ये बताना है कि ये जो diagram है ये जो diagram है ये training है या pruning है क्योंकि सबको idea है कि training क्या होती है, pruning क्या होती है But अगर define करने को बोले या इन दोनों के बीच में difference पूछें तो फिर blank हो जाते हो तो आज यही सब clear करेंगे training क्या होता है उसके methods क्या होते है उसके objectives क्या होते है basically overall जो eventual objectives है वो training और pruning दोनों के same है training और pruning दोनों क्या करना चाहते है plant को maintain करना चाहते है ठीक है, plant की growth को, उसकी int को बढ़ाना चाहते है वो सारे objectives सेम रहेंगे तो इन में difference क्या है वो आज हम इस lecture में जानेंगे so training and pruning जैसे कि मैंने आपको बताया most important orchard operations है first of all, ठीक है जो आपके fruit trees हैं, उनको maintain करने के लिए उनकी growth, उनके vigor को maintain करने के लिए और अगर अच्छी growth होगी अच्छा vigor होगा obviously जो हमारा ultimate goal है जो yield है हमारी वो जाधा हो जाएगी quality हमारी better हो जाएगी और mostly दो ही तो चीज़े चाहिए होती है एक जाधा पैदावार चाहिए होती है और जो पैदावार है वो अच्छी quality की भी होनी चाहिए ये दो ही चीज़े होती है quantity and quality, right? अब important orchard operations है तो सही है बट होते क्या है, करते कैसे है वो आपको पता होना चाहिए first is training ठीक है? training क्या होता है? देखो, आपने physical body training भी देखी होगी जब आप physical training करते हो, gym जाते हो, running करते हो तो क्या होता है? आपकी body की shape maintain होती है, right? क्या होता है? आपकी body की shape maintain होती है, है ना? आप मोटे होते हो तो आप पतले हो जाते हो पतले नहीं होता है, fit हो ठीक है? और बच्पन से अगर आप कुछ लोग होते हैं, वो बच्पन से running करते हैं उनमें बच्पन से, childhood से उनमें habit होती है कि exercise करनी है, एक routine होता है, ठीक है? तो उनको इतना difficult नहीं होता है फिर अपनी shape maintain करने के लिए बाद में Later on, अगर वो पहले से ही अच्छा खाएंगे अच्छा exercise करेंगे, अच्छा उनको routine होगा तो फिर उनको बाद में वो maintain करने की जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन शुरू से ही आप unhealthy खाओगे, body training नहीं करोगे और fat जमा हो गया आपकी body में ठीक है? Body fat आपका जमा हो गया उसके बाद उस fat को reduce करना बहुत मुश्किल हो जाता है और बोलते हैं न, early stages में आप फटा-फट से कम कर लो otherwise जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं आपके hormonal levels जो है, वो fluctuate होते हैं और पतले होना बहुत मुश्किल हो जाता है तो यह तो थी human की बात आपकी बात, आप सब की बात तो आपको यह पता है इसी theory को आपको apply करना है plants के case में वहाँ पे body training से आपकी shape maintain होगी यहाँ पे tree की training से tree की shape बनेगी, ठीक है? तो training is एक ऐसी practice है जहाँ पे जो tree की growth है उसको एक proper shape और proper form में maintain किया जाता है ठीक है? definition पढलो, training is a practice in which tree growth is directed into a proper shape and form और second मैंने बोला, it is better to direct tree growth with training than to correct it with truning की शुरू में ही एक बहुत important है चीज की जो training होती है न, वो early stages of early stages में मतब nursery stage से ही start कर देते हैं जब plants को लगाया जाता है तो nursery stage से ही उसकी जैसे आपका nursery class से ही अच्छी exercise, अच्छा routine होना चाहिए यहाँ पे plants को nursery stage पे ही train करना शुरू कर दिया जाता है ताकि उनकी एक proper shape बने, proper form बने राइट? training होता है early stages में pruning क्या होता है? pruning होता है जब later stages में जब plant well develop हो जाता है bearing में आता है later stages में इसी shape को maintain करने के लिए जो चीजें की जाती है वो pruning के अंडर आती है difference clear हो गया? training क्या होता है? एक proper shape and form बनाना ट्री की और pruning क्या होता है? उसी shape को maintain करना ठीक है? detail में आपको pruning के time में बताऊंगी यहाँ training complete हो गया आपका एक ऐसी practice जहाँ पे growth को direct किया जाता है shape बनाने के लिए now what is a well trained and pruned tree? अगर आप orchard में जाओगे बहाँ पे देखोगे तो आप सिर्फ इतना बोलोगे हाँ हाँ यह equal है यह shape है बस यह trained है well trained है well pruned है बट और भी बहुत सारे factors होते हैं ठीक है? factors to consider कौन-कौन सी चीज़े होनी चाहिए कौन-कौन सी चीज़े नहीं होनी चाहिए जब आप एक orchard में जाते हो और आप एक बहुत ही सुन्दर सा tree देखते हो है ना? बहुत ही सुन्दर well organized आप tree देखते हो उस tree को maintain करने के लिए कौन-कौन सी चीज़े जरूरी है आपको आज वो जानना है उसके लिए सबसे पहले आप इस tree के part पढ़ोगे कौन-कौन सी चीज़े इसमें होती है कौन सी beneficial है कौन सी non-beneficial है let's start with this thing trunk wait तो trunk क्या होता है main woody stem of the tree main woody stem of the tree ठीक है? जहां से branches grow हो रही है समझ आ गया? main woody stem of the tree ठीक है? यह पेड़ की वो woody stem है जहां से बाकी branches निकल रही है trunk clear second second आता है आपका head head क्या होता है? यहां पे बहुत confusion होती है basically यह जो चीज है इसको बोलते है heading high यह बोलते है heading high यह है head head trunk का वो part होता है जहां से scaffold branches जो first branch है वो arise होई है first branches क्या होई? यह first branch है फिर यह इसकी secondary है first branch है यह इसकी secondary है तो जहां से first branches emerge हो रही है उस point को बोला जाता है head अब heading height वो main branches जो head से emerge हो रही है this is the main branch और उसके अलावा जो इसके यहां से निकल रही है this is lateral branches तो scaffold branch is main branch this is the main stem na trunk उसमें से जो first branch निकल रही है that is scaffold branch और scaffold branch में जो आगे को हो रही है branches लग रही है that is lateral branches और secondary branches ठीक है? अब next आता है आपका सक्कर अब यहां पर कभी-कभी आप पेड के आसपास यह चीज़े निकलते हुए देखते हो है ना यह चीज़े यह चीज़े नहीं होनी चाहिए यह क्या होती है basically यह देखो यह क्या होता है जो adventitious birds होते हैं उसमें से निकलती है या तो जो underground part of the stem होती है उसमें से यह suckers emerge होते है और यह not desirable यह नहीं चाहिए हमें यह क्या करेंगे फालतु का nutrition लेंगे और plant की growth को क्या करेंगे minimize करेंगे less grow होगा क्योंकि आदा nutrition यह ले लेंगे roots से ठीक है तो यह suckers हमें नहीं चाहिए यह unwanted है अब हमने पढ़ा head क्या होता है यहां से यहां तक जहां से main point जहां से scaffold branch निकल रही है अब जो यह head है मतलब जो first branch है वो ground level से 0.7 से 0.9 meter पे लग रहा है उसको लेंगे low headed tree मतलब नीचे लग जा रही है first branch लेकिन अगर 1.2 meter से जादा है आपका head मतलब मान लिया यहां पर यह नहीं है और यहां पर लग रही है first branch यह distance ground से यहां तक बड़ा है तो इसको बोलेंगे high headed trees ठीक है तो जो low headed trees होते हैं उसमें क्या होगा harvesting operation easy हो जाएगा क्योंकि fruit फोड़ा नीचे नीचे लगे होंगे तो harvesting easy होगी spray करना easy होगा और bearing में भी यह जादा आएंगे high headed tree में क्या होता है tropical climate के लिए बिल्कुल suitable नहीं है क्योंकि sun के जब यह उपर उपर होगा न यह जादा जादा तो sun light से जादा expose होगा और sun scylt के chances होगे किसमें high headed वाले में high headed trees are not suitable for tropical climate ठीक है तो हमने trunk पढ़ लिया हमने क्या पढ़ लिया यह head पढ़ लिया heading height के according tree दो type के होते हैं वो पढ़ लिया सकर नहीं चाहिए यह भी पढ़ लिया अब आता है crotch angle यह बहुत important question है ठीक है पहले आ चुका है crotch angle क्या होता है ठीक है तो this is crotch angle जो trunk और scaffold branch है ठीक है trunk और scaffold branch के बीच का जो angle है that is called crotch angle उसके साथ जो यह scaffold branch है और lateral branch है उसके बीच के angle को भी बोलेंगे crotch angle मतलब एक टहनी से दूसरी टहनी के बीच में जो angle बन रहा है this is known as crotch angle अब यह जो crotch angle है यह हमेशा wide होना चाहिए ठीक है जैसे यह एक टहनी है और यह दूसरी टहनी है तो यहां पे wide होना चाहिए narrow नहीं होना चाहिए क्योंकि xylem जो xylem का flow होता है xylem क्या करता है water को transport करता है तो जब narrow होगा तो वो breakdown हो जाएगा और moment ज्यादा अच्छे से नहीं होगी तो हमेशा first question आता है कि crotch angle बोलते किसको है किसको बोलते है trunk से scaffold branch के angle को या तो scaffold branch से secondary branch के angle को बोलते है crotch angle और यह जो crotch angle है यह हमेशा wide होना चाहिए narrow नहीं होना चाहिए clear? now next is water sprout water sprout क्या होते है यह देखो यह एक branch है main branch है नहीं यह first branch है इसमें जो है water sprout जो है ऐसे लग जाते है और इसका reason क्या होता है या तो branch में कोई damage हुआ है चाहे insect से हुआ है चाहे disease से हुआ है या कोई strong winds आ रही है जिसकी वजह से यहां पे क्या हुआ है कुछ damage हो गया है अब देखो आपको भी जहां पे cut लगता है वहां पे फटा फट से formation होती है अप्राइट पुजिशन में देखो vigorous vegetative shoots on the main branches in upright direction यह भी क्या है हमें नहीं चाहिए क्यूँ expense of main branch ठीक है यह जो main branch है इस पे water sprout लग जाएगा अगर तो क्या होगा nutrition यह भी लेगा और इसका तो कोई use ही नहीं है तो हमें suckers भी नहीं चाहिए तो यह सब हमें avoid करने है ठीक है और अगर आ जाएंगे तो इनको remove करना है next leader most important जब भी आप training के methods पढ़ोगे ठीक है different different methods पढ़ोगे उसमें important role होगा leader का ठीक है इसलिए याद रखना leader क्या होता है ground से लेकर tip तक ground से लेकर tip तक जो यह पूरी main wait main growing branch है इसको बोलते है leader ठीक है तो यहाँ से start करेंगे this is leader leader के बाद क्या आया this is उपर leader नीचे trunk उसके बाद crotch angle important है समझ आ गया trunk से लेकर scaffold branches के बीच का एंगल है उसके साथ ही जो first branch और secondary branch के बीच का एंगल है वो भी crotch angle crotch angle wide होना चाहिए lateral branches secondary branches same thing head क्या होता है अब हम अपने topic प्याते है what is well trained यह सब मैंने आपको इसलिए बताया ताकि आप यह समझ सको जब मैं आपको बता हूँ कि well trained tree वह होता है जिसमें sprouts नहीं होते हैं है ना जिसमें suckers नहीं होते हैं तो अगर मैं directly यह बता दूं तो आपको पता है नहीं होगा suckers क्या होते है sprouts क्या होते है अब आपको पता है water sprouts क्या होते है main branch में जो unwanted growth suckers क्या होते हैं जो root के पास से निकल रहे होते हैं वो हमें नहीं चाहिए first training का motto ही है framework बनाना a strong shape बनाना उसकी frame बनाना ठीक है तो first objective is strong framework ठीक है first objective क्या है strong framework second is no drooping branches ठीक है एक tree है उसकी काफी अच्छी जैसे pyramid बना देते है pyramid में क्या होता है lower branches बड़ी फिल छोटी छोटी this is called pyramid अब एक branch यहां से ऐसे को गिर रही है drooping branch तो यह सारी shape भी गाड़ देगी तो हमें क्या करना है no drooping branches कोई drooping branches नहीं चलेंगी otherwise framework क्या होगा ठराब हो जाएगा wide crotch angle यह आपसे discuss कर लिया है क्यूं चाहिए wide crotch angle और कितना होना चाहिए 45 degree to 60 degree कितना crotch angle होना चाहिए 45 degree to 60 degree now जैसे कि मैंने आपको बताया it should be free from water sprouts root और crown suckers इन सब से free होना चाहिए उसके बाज आते हैं spur spur के होते हैं shoot की growth होती है जहां पे fruit लगते हैं अब यह बहुत numerous लग जाते हैं तो हमें numerous spurs नहीं चाहिए क्योंकि एक ही टैनी पे जो बहुत सारे fruits लग जाएंगे तो fruit की quality खराब हो जाएगे तो अगर numerous spurs लग जाएं वो भी training के under आता है ठीक है objectives same strong framework होना चाहिए पूरी shape को control करना है उसको regulate करना है हमें यह ध्यान रखना है कि crotch angle better हो हमें यह ध्यान रखना है कि पूरी जो sunlight है सभी branches से equal हो ठीक है जो interception है sunlight की वो अच्छे से हर part of tree को मिले ठीक है water sprouts as well as suckers को remove करना and the most important objective of both training and pruning is to develop a balance between vegetative and reproductive growth vegetative growth क्या होती है जो आपकी tahiniya stems लगती है leaves लगते है और reproductive growth क्या होती है जो आपके flowers लगते है reproductive structures flowering जो होती है fruiting होती है वो सब किस में आता है reproductive growth में vegetative में stem leaves और reproductive में flowers and fruits उनके बीच का balance बना के रखना है obviously जब आपकी shape maintain होगी एक proper height में होगी तो fruit भी जादा लगेंगे और अच्छी quality के लगेंगे बीग बीग लगेंगे अगर यह जो है वो बढ़ती गई बढ़ती गई हमने maintain की shape और uninterrupted ऊपर जाती रही तो क्या होगा फिर एक तो sunlight अच्छे से नहीं पहुंच पाएगी and second जब vegetative growth increase हो जाएगी जब stem leaves increase हो जाएगे तो fruit नहीं लग पाएगे अच्छे से लगेंगे भी तो बहुत small size के लगेंगे ठीक है principles क्या होते है अब training जो है first principle मैंने जैसे आपको बताया आपने क्या करना है training बच्पन से करनी है nursery state से training should be started from very beginning age of the plant ठीक है बहुत beginning में ही आपको training शुरू कर देनी है तो question आता है कि जो training है statement आ जाएगी या explanation आ जाएगी training को early stage में करते है pruning को later stage में करते है ठीक है इसको कहीं पे लिख लो बहुत important है training को beginning में करते है pruning को later stages में करते है बागी सब सेम है यह देखना है कि mostly single stem जो fruit होते हैं उनको क्या किया जाता है जिसे pomegranate है fig है custard है इनको single stem system पे train किया जाता है ठीक है क्योंकि multi stem है उसमें क्या होगा बहुत सारी multi stems हो जाएंगी बहुत सारी multi stems हो जाएंगी तो insect का attack जादा हो जाएगा prone to insect attacks अग है कि हमें सबसे बड़ा principle training का यह है कि एक plant पे एक जगा पे बहुत सारी branches नहीं उगने देने हैं और very near to each other ठीक है तो crotch angle हमेशा ध्यान रखना है narrow वाला जो crotch angle होगा अगर यह tree है अगर कोई इससे narrow angle से branch बन रहे होगी उसको भी discard करना है उसके लावा जो भी मैंने बताया water sprouts यह वह उसके principles हैं कि कोई भी जो unwanted cheese है जो intermingling वाली branches है क्योंकि एक साथ नहीं लगने देनी है तो सबको हमें क्या करना है discard कर देना है ठीक है अब हम आते हैं training methods पे ठीक है training methods में first is open vase second is modify central and third is central open vase इन सबको हम detail में बाद में discuss करेंगे अभी देख लो open center में क्या होता है vase shape होती है एक bowl का shape होता है open मतलब जो central leader होता है बीच में बताया था ground से लेके यहां तक इसको हम क्या करेंगे cut कर देंगे ठीक है और फिर हम जो scaffold branches है उनको grow करने देंगे तो इससे क्या होगा light के interception बहुत अच्छे से हर branch पे आएगी और जादा fruits लगेंगे but disadvantage यह है कि इतना strong नहीं होगा leader ही नहीं है leader ही हमने beef से हटा दिया है तो यह जादा strong नहीं होगा जादा इसमे fruits जो हैं लगेंगे भी तो crop load यह नहीं ले पाएगा जादा तर इसको किया जाता है peach में, guava में bear और apricot में यह मैंने same बता दिया क्या क्या होता है disadvantages मैंने बता दिये अब central leader system क्या होता है इसमें हम center का main leader है उसको हम uninterrupted बढ़ने देंगे हम नहीं उसको कुछ छेडेंगे ठीक है और जो first branch है वो 40 to 50 cm height पे central leader मितलब leader को जो बीच की यह है इसको नहीं छेडेंगे इसको हम grow करने देंगे इससे क्या होता है इसमें जो आपका tree है वो तो strong होगा ठीक है काफी strong बनेगा but at the same time fruits जादा नहीं लगेंगे क्योंकि sunlight की interceptions हर जो branch है उस पे नहीं जो lower branches है वो unproductive रहेंगी क्योंकि उस तक sunlight पहुँच ही पाएगी central leader strong जरूर होता है यह इसका advantage है लेकिन disadvantage यह है कि इसमें जादा fruit bearing नहीं हो पाती क्योंकि lower branches जो नीचे वाले branches है वो unproductive रहती है वहां तक sunlight पहुँच ही नहीं पाती यह adopt किया जाता था पहले apple, pear, mango, walnut, supporta में अब apple और pear के लिए different special जो आपके training system है espalier जो आगे आएगा वो भी करते हैं लेकिन जब से यह मैंने आपको बता दिया सारा advantage, disadvantage जब से modified leader system आया है it is the most acceptable training system question पूछा जाता है कौन सा training method most acceptable है fruit crops के लिए so it's modified leader system यह दोनों का mixture है central leader and open center कैसे इसमें पहले 4-5 साल तक बढ़ने देते है center leader को उसके बाद उसको एक height पे cut कर देते है 2-3 meter पे cut कर दिया पहले बढ़ने दिया 4-5 साल उसके बाद cut किया तो cut भी कर रहे है open की तरह और जादा बढ़ने भी नहीं दे रहे uninterrupted किसकी तरह central leader की तरह तो दोनों का intermediate है इसमें height moderate होती है light interception भी अच्छी होती है lower जो branches होती है वो भी unproductive नहीं होती है उसके सारे disadvantages यहां पे cover हो जाते है apple, pear, plum and sweet cherry में इसको किया जाता है इसका मतलब है जो temperate crops हैं वहां पे जादा इसको use किया जाता है यह मैंने बता दिया अच्छी interception होगी यह सब मैंने बता दिया तो देखो central leader मतलब leader को बढ़ने दिया जाएगा uninterruptly जितना बढ़ना है बढ़ ले ठीक है तो उसकी वज़े से क्या होगा fruiting नहीं लगेगी sunlight के interception नहीं होगी modify दोनों का mixture इसमें central leader ही नहीं ठीक है अब special methods जैसे कि मैंने आपको बताया कि special method बाद में adopt किये गए है first is bush system bush क्या होता है एक जहाड़ी जैसा तो इसमें भी क्या है यह देखो यह जो branches है तीन से चार branches को grow कराया जाता है और उसके ऊपर ही फिर आगे secondary branches इतनी सारी ऐसे लगती है कि एक bush type का structure बनता है ठीक है that is bush system pyramid pyramid क्या होता है lower branches बड़ी फिर छोटा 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 ऐसे होता ना pyramid ठीक है यह बड़ी फिर छोटा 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 ऐसे pyramid की shape बनाता है ठीक है उसके बाद espalier espalier का french word है यह जिसका मतलब है fencing fencing कैसी होती है देखो जब आप चारों तरफ fencing लगाते हो तो आपने देखा होगा इसे 3 तारफ लगाए जाती है 1 2 3 तो इसमें भी क्या है ground से parallel में 3 wires लगाई जाती है ठीक है different heights पे जिसके देखो 3 wires पहली यहां से यहां तक हम लगाएंगे 60 to 70 cm की फिर यहां से यहां तक 130 से 140 और यहां से यहां तक 200 मीटर पे तीन हमने wire लगा दी और उस पे फिर जो आपकी stems है जो आपकी branches है उनको हम trail कर देंगे उस पे ठीक है now यह देखो यहां पे ऐसे लगाते हो ना fencing की wire यह देखो ऐसे लगाते हो इसके उपर यह जो stem से इनको train किया जाता है cordon system cordon system जादा तर single stem trees के लिए किया जाता है देखो एक ही stem को grow किया जाता है पीछे espalier में क्या था different wires पे 1,2,3 दोनों तरफ को ऐसे बहुत सारी multi stem को हम grow करा जाते, cordon में सिर्फ एक stem को या तो इस तरफ से भी एक-एक stem को इस तरफ से भी इस तरफ से भी इस को बोलेंगे double और एक ही तरफ को सारा stem तो it's single cordon ठीक है? इसका advantage यह है कि early crop bear करता है यह देखो ठीक है? ऐसे इस ही में सारे fruit लगेंगे इस तरफ को grow कराएंगे this is cordon तो cordon पुछेंगे cordon क्या होता है it's single stem training system ठीक है? कभी-कभी आ जाता है cordon क्या होता है single stem training system now tatura trellis, tatura trellis क्या होता है? देखो trellis का मतलब होता है this, यह जाली जैसा ठीक है? this jali is called trellis तो अब यह देखो ऐसे बिलकुल एक तो है कि y-shape के यह बनाई होते है pole से इनको ऐसे जो wire है देखो wire है 12.5 गौज की उसको आगे तक spread किया है 7 feet तक stretch किया है फिर pole के help से उनको बांदा है और उसके बीच में एक तो question ही आता है जो trellis की orientation है वो किस side को होती है? north से south को ठीक है? और जो main branches होती है यह और यह जो main branch है वो मिलके y या v जो angle बनाती है क्योंकि उनके बीच का crotch angle मतलब ऐसे बनाती है इसके बीच का crotch angle होता है 60 to 70 degree 60 degree to 70 degree तो diagram से समझो इसको यह देखो यह जो दो है main branches मिलके v बना रही है और ऐसे देखेंगे तो y बना रही है ठीक है? and this structure is called trellis तो tattura trellis अब कुछ training methods देखो grapes wine के लिए पूछा जाता है सबसे पहला question होता है most commercial कौन सा use करते है its boa system different system है different cultivars के लिए head system है head system में diagram से समझो head मतलब उपर वाला terminal portion पे ही branches को सिर्फ grow कराया जाता है और यह क्यों किसके लिए कराया जाता है जो less vigor होता है जादा फैलते नहीं है उन कल्टी grapes के वो कल्टिवार जो जादा spread नहीं होते हैं जादा फैलते नहीं है उनके लिए is head system जहां पे terminal portion पे grow कराया जाता है shoots को ठीक है जैसे delight, beauty seedless और most important perlet के लिए कौन सा use होता है head system easy method है better interception है यह सब चीजे है niffin system क्या होता है what is niffin system सबसे पहले तो जो moderate vigorous होते हैं मतलब less vigorous नहीं होते बहुत vigorous में होते हैं ठीक है उनके लिए ही use किया जाता है इसमें उसमें क्या था तीन से चार wire थी किसमें थी बताओ मुझे बताओ आपको time दे रही हूं मैं espalier में थी espalier क्या है fence espalier is a french word जिसका नाम है fence उसमें कितनी wires थी इसमें only two wires है और उन two wires पे इसको जो grape की wind से उनको train किया गया है इस तरीके से कि वो four arms वाली रिखे देखो एक, दो, तीन, चार इसमें से क्या होता है ऊपर वाली जो branches होती है उनमें slide की interception जादा होती है ठीक है तो यह जादा productive होती है और यह देखो किती छोटी-छोटी है यह less productive है early musket में इसको use किया जाता है क्या होता है निफी two wires use होती है इसमें two wires को stretch किया जाता है उसके उपर जो है वो, जो दोनो lines है wire की grey vine को train किया जाता है ठीक है four arm system के साथ और किसके लिए use होता है यह moderate के लिए जो moderate vigour के होते है now bore system यह क्यों bore system adopt इसलिए commercially किया जाता है first first is क्योंकि जो wines होती है grapes की बहुत vigorous होती है तो यह vigorous cultivar के लिए जैसे अनाबे शाही very important very famous variety ठीक है मेहंगा जरूर होता है क्योंकि पूरा जैसे मंडब से जाते है वैसा होता यह देखो पूरा कुकुर्बेट्स के लिए भी आपने देखा होगा ऐसे ऐसा structure बनाते है तो wires का criss-cross network होता है ठीक है तो question आतकता है board system में क्या होता है roof light structure criss-cross network परगोला भी बोल सकते है मंडब भी बोल सकते है इससे क्या होता है एक तो जो grape होता है उसमें bird जो होते है वो scar कर देते है वो भी इससे prevent होता है और जो berries होती है वो desiccate हो जाती है wind की वज़ा से वो भी इसमें नहीं होता है ठीक है तो सबसे पहले vigorous cultivar के लिए suited है winds को train किया जाता है criss-cross network of wire पे ठीक है commercial ज़ी इसको use किया जाता है now telephone and overhead trellis system इसको modify board system भी बोला जाता है क्यूं? pictures में देखो ये board system के जैसा ही है ये देखो roof जैसा ही बनाया है लेकिन इसमें criss-cross network नहीं है इसमें spacing भी गई है ठीक है inter-culture operation यहां देखो similar to board system ठीक है except that every two meter मतलब जो every two meter जो है उसकी spacing रखी जाती है ताकि walk करने में भी easy हो ठीक है और cultural operations भी अच्छे से perform हो सके इसी के साथ हमारे training methods खत्म होगे देखो training क्या होता है shape बनाना proper shape और form देना एक ऐसी practice जहां पे हम tree growth को direct कर रहे है जो growth है उसको एक proper shape दे रहे है ठीक है कैसे दे रहे हैं वो मैंने आपको बता दिया different methods होते हैं open में हम कैसे shape दे रहे हैं vast shape दे रहे हैं ठीक है central leader उसमें हम कैसे shape दे रहे हैं लंबी वाली central leader को बढ़ने दे रहे हैं और फिर ऐसे से उसमें branches लग दे हैं third modify central उसमें क्या करते हैं दोनों का mixture होता है बढ़ने भी देते हैं 4-5 साल तक फिर cut कर देते हैं उसको ठीक है उसके बाद different special पड़े head system, espalier सब में कोई ना कोई अलग-अलग shapes बन रही हैं ठीक है अब shapes बन चुकी है आपको जैसी भी shape बनानी है वो shape बन चुकी है अब pruning से हमें उस shape को maintain करना है ठीक है तो pruning क्या होता है removal or cutting away of portion of the plant to improve its shape ठीक है जो उसकी shape बनी हुई है already उसको improve करना है उसको maintain करना है ठीक है pruning is started in later part of the plant वो क्या था? early nursery stage में start हो रहा था यह later part में when it starts bearing flowers and fruit तो इस simple सा फंडा है shape को बनाना is training उसको maintain करना या improve करना is pruning जैसे यह है इसमें shape तो पहले बनी हुई थी बट उस shape को maintain नहीं किया तो देखो क्या हालत होगी फिर हमने क्या किया जो यह intermingling है यह सब चीजे है इनको अच्छे से cut किया thinning किया, heading back किया अब यह क्या होता है वो भी आगे पता चलेगा तो देखो कितनी proper shape maintain हो गई ठीक है तो maintenance जो होती है वो pruning करता है objective same क्या होता है आपने shape तो maintain कर ली है बट क्या होता है बीच में कोई disease लग जाती है या कोई shoot damage हो जाती है wind strong wind से तो कोई ऐसे अच्छी कासी लगे हुई है बट wind की वज़े से वो ऐसे droop हो गई है तो उसको काट देना उसको फिर thin out कर देना pruning का काम है pruning के under आता है ठीक है तो इसके लिए मैंने एक trick बिनाई थी कि जो पुरू है ठीक है जो पुरू है वो अपने relationship को damage होने से बचाने के लिए और उस relationship को balanced रखने के लिए रोज रोशनी को क्या करता था रोज के रोज रोशनी को फ्लार देता था ठीक है तो पुरू ही इस pruning damage को बचाने के लिए इस जो भी damage हो रहा है insects के थू हो रहा है disease के थू हो रहा है उसको remove करना balance बनाना वेजिटेटिव और reproductive के बीच में रोज मतलब regular regular bearing regular bearing क्या होती है regular bearing और alternate bearing क्या होती है एक season में लगना एक में नहीं लगना it's alternate bearing और हर season में अच्छे से लगना fruits का is called regular bearing ठीक है उसके पास flower देता था to control and to thin out flowering and fruiting objective है pruning का रोशनी मतलब sunlight pruning का काम है कि ensure करे proper sunlight plant को strong बनाना उसको more productive बनाना उसकी tree की longevity maintain करना और even अगर tree मरने की हालत में है तो उसको rejuvenate करना यह सब काम है pruning के ठीक है principles सबसे पहले pruning के time पे आपको ध्यान में रखना है बार्क injury नहीं होनी चाहिए ठीक है उसके लिए आप क्या करोगे जैसे ही pruning करोगे pruning मतलब जैसे यह है और यह drooping है drooping आपकी branch है इसको यहां से काट दिया अब यहां से काट दिया तो यहां पे infection ना हो जाए हमें यह ध्यान में रखना है तो हम क्या कर सकते हैं बार्डक, paste अप्लाई कर सकते है प्रूनिंग के बाद यहां पे इससे क्या होगा? infection फैलेगा नहीं इंजुरी हो भी जाएगी तो वह remove हो जाएगी मतलब improve हो जाएगी overcome हो जाएगी फिर जो प्रूनिंग है वो देखना है कि आप flowering से पहले ही कर लो क्योंकि flowering एक बार लग गई तो फिर उसको मतलब काट देना इस लाइक अपनी yield reduce करना प्लांट की है ना तो flowering ते पहले ही shape maintain कर लो then winter से पहले ही कर लो या तो थोड़ा late winter में करो ताकि chilling injury ना हो जाए प्रूनिंग के methods क्या होते हैं thinning out, heading back, wringing & girdling, dehorning, notching & nicking अब ये same की same definition proper line में पूछ ली जाती है कि complete removal of branch को क्या बोलते हैं heading back का definition, wringing क्या होता है, girdling क्या होता है तो इन सब methods के बारे में आज हम जानेंगे देखो, सबसे पहले है thinning out जब shoot को entirely remove किया जाता है from the base it is called thinning ठीक है, क्यूं करेंगे इसको अगर कोई जैसे ये आपका tree है ये सारी अच्छी अच्छी branches लगी है बीच में एक branch है, वो ऐसे को निकल रही है ठीक है, मतलब drooping हो रही है तो हमें इस पूरी branch को ही काटना पड़ेगा इसका कुछ नहीं कर सकते, इसको correct नहीं कर दिया जा सकता तो इसमें हम thinning out perform करेंगे जब कोई chance ही आए improvement का तो हम क्या करेंगे पूरी के पूरी branch जो shoot है उसको remove कर देंगे उसको बोलते है thinning out heading back क्या होता है, head क्या होता है सिर्फ ये वाला portion है ना तो terminal portion तो हम फिर्फ terminal portion को remove करेंगे ठीक है, पूरी branch को नहीं करेंगे ये कम करना होता है जब माल लिया कि ये पूरी branch है लेकिन यहां पे कुछ disease लग गया है अब ये disease फैलेगा इससे पहले आप इसको यहां से cut कर दो पूरी branch जब हम remove नहीं करते हैं जो basal portion है जो यहां से जुड़ा हुआ है वो वहीं पे रहता है तो उसको बोलते है heading back ठीक है? सिर्फ terminal portion को आप remove कर रहे हो wringing and girdling wringing होता है पूरा एक ring of bark 1-2 cm का remove करना ठीक है? girdling is one and the same thing but it's a milder treatment than ringing ठीक है? कैसे कर सकते है? या तो हम उसको knife से use करो या तो एक wire लगा दो चारो तरफ फिर क्या होगा? जब stem grow करेगी तो obviously वो तूटने लगेगी wire उससे tie कर देंगे तो ठीक है? dehorning क्या होता है? horn होता है sing जब sing बहुत ही बड़े हो जाएं गुसरे में गुसने भी लगते हैं तो हमें वो नहीं चाहिए जब ऐसी condition हो जाती है intermingling सारी branches एक दूसरी के अंदर गुसरी है तो हमें यह नहीं चाहिए तो dehorning क्या होता है? removal of, overcrowding and intermingling of branches is known as dehorning छोटी छोटी सी terms है as such exam में आ जाती है most important noching noching क्या होता है? यह चीज जब आप यह जो बड़ है इसके उपर देखो नीचे और निकिंग निकिंग होता है बड़ के नीचे और उसके opposite noching होता है noching होता है बड़ के ऊपर जब आप एक थोड़ा सा wedge shape remove करते हो और remove क्यूं करते हो आप? ताकि hormonal का influence हो और growth encourage हो same thing मैंने आपको बताया था जहां पर आपका cut लगता है वहां पर फटा-फट से सारे वह बनने लगते है सेल टिशू बनने लगते है growth encourage होती है इस जगह पर तो यहां पर भी जब क्या करेंगे यहां पर cut लगाएंगे तो यहां पर hormonal influence होगा और growth बड़ेगी निकिंग में क्या होगा निकिंग में यह देखो डाइग्राम यह बड़ है उसके नीचे से हमने क्या किया है नोच निकाला है ठीक है जो नोच है वह कहां लगाया है हमने कहां लगाया है बड़ के नीचे निकिंग और नीचे नी-नी से याद रखना है इस leaf से bud में लेकर जाएगा फिर क्या होगा reproductive growth पड़ेगी fruit bud उसमें क्या हो रहा था vegetative growth पड़ी थी nicking में क्या हो रहा है reproductive growth बढ़ रिया है दोनों different है ठीक है अब जो pruning है season की according its one important is dormant pruning second is summer pruning कौनसी best होती है dormant वाली लेकिन late winter dormant pruning क्या होता है जब हम winter में pruning करते हैं उसको बोलते है dormant pruning ठीक है उस टाइम पर flooring में आ रही होती कुछ नहीं आ रहा होता ahead तो हम क्या कर सकते हैं出去rasilling कर then we visit आ सके tree को, summer जादा common नहीं है, जादा use नहीं होती है, but बहुत specific जगाओं पे use होती है, summer में जब हम pruning करते है, it is called summer pruning, it's specific and selective, ये basically क्या करती है, अगर हमें चाहिए हो कि हमारी tree की growth थोड़ी slow slow चले, ठीक है, उस case में हम क्या करते है, summer pruning, क्योंकि ये reduce करता है tree की growth को, by eliminating energy or food producing portion of the tree, ठीक है, उसके रावा root pruning होता है, root pruning में क्या करते है, obviously root की pruning करते है, कैसे, जो 40 cm away हम roots को काटेंगे, ठीक है, इससे क्या होता है, dwarfness आती है, flowering और fruitness increase होती है, और इसको सबसे ज़्यदा प्रेक्टिसाइज किया जाता है, mandarin में, ठीक है, citrus में, orange में, फिर, एक special practice है, bending, bending में के कर दिया जाता है, देखो, ये जो आपकी lateral जो shoot से उनको bend कर दिया जाता है, क्यों कर दिया जाता है, ताकि fruit की production ज़्यदा हो, यहां से पर भी लगेंगे, यहां पर भी लगेंगे, कहां, question आता है, कहां प्रेक्टिसाइज किया जाता है, इसको सबसे ज़्यदा, तो the answer is guava, bending कहां प्रेक्टिसाइज होती है, guava में, important question है, इसको भी ध्यान में रखना, Now, the last one is smudging, mango में ज़्यादा होती है, इंडिया में famous नहीं है, ज़्यादा, पूछ लिया जाता है, कहां होती है, mango में, होती क्यों है, देखो, हमने क्या करना है, it is a practice of smoking the tree, by, क्या करते हैं, हम smoke को allow करते हैं, to pass through the center of the crown of the tree, ठीक है, जैसे यह धुआ है इसमें होता क्या है, basically, ethylene gas होती है, इससे क्या होता है, flowering or fruiting induced होती है, easily, ठीक है, mango में कर देते हैं इसको, और यह जो smoking है, यह तब तक continue रखेंगे, जब तक, जो terminal word है, वो swell ना हो जाए, फूल ना जाए, तब तक हम smoke treatment देंगे, and it is known as smudging, ठीक है, तो आपके दिमाग में क्या आया, क्या नहीं आया, उसके लिए हम, एक quick revision करते हैं, लेकिन कहां करें, यहां कर देते हैं, देखो, हां जी, जल्दी से कर लेते हैं, हमने बढ़ा training and pruning, जो की orchard में होने वाले two major operations है, ठीक है, ऐसे बढ़ेगे, training and pruning, ठीक है, key points विख लो, training, early stage में, ठीक है, shape बनाने के लिए, और pruning, later stage में, shape को maintain करने के लिए, ठीक है, ऐसे बता जाते हूँ, training में क्या होता है, early stage पे, pruning में, later stage पे, shape को बनाने के लिए, shape को improve या maintain करने के लिए, training के methods main होते हैं, open, ठीक है, center leader and modify center, ठीक है, modify leader, उसके बाद, जो pruning है, उसमें क्या किया जाता है, क्या किया जाता है उसमें, या तो heading back, या तो heading back कर दिया जाता है, या तो क्या कर दिया जाता है, to maintain, vegetative phase और reproductive phase का balance, उनके बीच में balance रखना है हमें, proper shape maintain करनी है, ultimate goal है, अच्छी yield का, अच्छी quality का, जो कि कब होगा, जब balance बना रहेगा between vegetative and reproductive phase, ठीक है, different types, आप देख लेना, उसमें क्या क्या होता है, small saw, जो definitions है, noaching, dehorning, ठीक है, nicking, ये सब ध्यान में रखना, तो इसी के साथ, आपका training and pruning, topic भी खतम होता है, orchard के important operations से ही है, इसके बाद हम, बहुत important topics करेंगे, propagation कैसे होता है, ठीक है, orchard आपने establish कर लिया, tree को maintain करना भी सिख लिया, अब ये जो plant है, ये जो cuttings भी हम लगाते हैं, commercial propagation किस से करते हैं, वो सब जानना भी बहुत important है, ठीक है, और उसके साथ ही, ये जो topics हैं, ये horticulture, overall horticulture के बहुत important topics हैं, कोई भी exam दोगे, system of planting में से बहुत question बनते हैं, training pruning में से बहुत question बनते हैं, तो ये बहुत ही basic topic है, इनको आप अच्छे से revise करो, अच्छे से पड़ो, और इसमें से question पका ही आते हैं, और आपके concepts भी clear होने चाहिए, क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, तभी आप बतावाओगे, क्या difference होता है, training और pruning में, ठीक है, अभी आप अपने दिमाग को खोलो, सोचोगी, आपको अब आता है, training क्या होता है, shape बनाना, pruning क्या होता है, उसको maintain करना, ठीक है, इतनी सी बात थी, तो इसी के साथ हमारा topic खतम हो रहा है, मिलते हैं, अगले lecture में, I hope आपको समझ आया होगा, इस में से कोई भी question आएगा, तो आप करोगे, और करोगे कब, जब इसको revise करोगे, नहीं तो साफ हो जाएगा, ठीक है, तो अच्छे से revise करो, अच्छे से पढ़ो, और next topic में मिलते हैं, और तब तक के लिए, thank you so much.